Iss video me hum side chain lagana बता रहे हैं, blouse mein side chain kaise lagayi jati hai और इसी तरीके से सूट में भी हम साइड चेन लगाते हैं। तो हमारा blouse तैयार है, कंप्लीट है, सिर्फ चेन लगाना बता रहे हैं। तो फिटिंग का निशान लगा रहे हैं और कमर का निशान, जो भी आपका नाप है, जिस साइज़ का आप blouse बना रहे हैं, फिटिंग का निशान लगा लें। फिर एक साइड हम फिटिंग लगा चुके हैं और एक साइड हमें चैन लगाना है। लेफ़्ट हैंड की तरफ साइड चैन लगाते हैं। साइड चैन कभी भी लगाइए तो लेफ़्ट हैंड उल्टे हाथ की तरफ साइड चैन लगाते हैं। ऊपर से हम बाजू की फिटिंग कर देंगे, जो स्लीव है उसकी फिटिंग कर देंगे। और blouse में दो से ढाई इंच आप फिटिंग कर सकते हैं मुड्ढे से। इसको हम फिटिंग का निशान लगा देंगे। अब हम इसे फिटिंग कर देंगे, मशीन से पक्का कर देंगे। <clears throat> ये हमने स्लीव की फिटिंग लगा दी और blouse पे भी दो इंच तक हमने फिटिंग लगा दी है। अब जो हिस्सा हमारा बच रहा है, राइट हिस्से की तरफ हम निशान लगाएंगे सीधे पल्ले पे। जो फिटिंग हमने उल्टे पल्ले पे लगा रखा है उसी को हम सीधे पल्ले पे निशान लगाएंगे, क्योंकि चैन हम सीधे पल्ले पे ही रख के लगाएंगे, इसलिए हम निशान सीधे पल्ले पे लगा देंगे। बहुत ही इजी तरीका है चैन लगाने का, गुम चैन। बहुत से लोगों को गुम चैन लगा नहीं पाते हैं, सिंपल चैन ईजिली लगा लेते हैं। तो गुम चैन लगाना भी आसान है और सिंगल बूट से नहीं, हम डबल बूट से ही गुम चैन लगा रहे हैं। ये हमने कमर की फिटिंग देख ली, फिटिंग हमारा ठीक है। अब इस पर हम चैन लगाएंगे। सीधे पल्ले पे सीधा चैन रखेंगे। हमारी गुम चैन है, सीधा चैन जैसे अब अभी हमने खोला, बिल्कुल सीधा चैन रखेंगे। सीधे की तरफ सीधा चैन होगा और उल्टे की तरफ उल्टा। अब ये चैन रख के हम फिटिंग लगा दे रहे हैं, चैन पे सिलाई लगा रहे हैं। बिल्कुल किनारे में गुम चैन की जड़ में सिलाई लगाई जाती है। पूरा चैन खोल के आप ऊपर तक कर दीजिए, उसके बाद फिटिंग लगा दीजिए। बिल्कुल चैन की जड़ में फिटिंग लगाना होता है, तो इसलिए गुम चैन बिल्कुल फिट बैठ जाता है। देखिए बिल्कुल जड़ में हमने सिलाई लगाई है, गुम चैन पलट जाता है, बिल्कुल जड़ में आपको लगाना है। और इसके लिए सिंगल बूट की ज़रूरत भी नहीं होती है, ईजिली लग जाता है डबल बूट से ही। थोड़ी आपको प्रैक्टिस करनी पड़ती है, बट लग जाता है।
अब वन साइड का हमने चैन फिट कर लिया। ये देखिए बिल्कुल बिल्कुल किनारे पे चैन लगाए हैं। अब इस इस तरफ भी ऐसे ही सेम, दूसरी तरफ भी सेम इसी तरीके से सिलाई लगा लेंगे बिल्कुल जड़ में। बहुत ही आसान है। अब बिल्कुल फिटिंग ले जाएंगे ऊपर तक। चैन को संभाल के और कपड़े की फिटिंग पे जो आपने निशान लगाया फिटिंग, उसी पे चैन रखना है, तभी ब्लाउज़ की फिटिंग सही आएगी। आगे पीछे चैन रख देंगे तो ब्लाउज़ की फिटिंग ढीला या टाइट हो सकता है। इसके लिए फिर आपकी फिटिंग या तो उस साइड से खोलनी पड़ेगी या फिर चैन खोल के फिटिंग सही करनी पड़ेगी। इसीलिए जो फिटिंग का निशान है उसी पे आप चैन रखें और उसी पे सिलाई लगाएं। यहाँ हम पक्का सिलाई लगा दिए ताकि नीचे से चैन खुले ना। वीडियो में कुछ ना समझ में आए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। देखिए कितनी फिनिशिंग से चैन लगा हुआ है, बिल्कुल पता ही नहीं चल रहा है, जैसे लग रहा है सिलाई लगी हुई है। चैन बिल्कुल नहीं दिख रहा है। इसे गुम चैन बोलते हैं, इनविजिबल, जो दिखाई ना दे। बिल्कुल फिनिशिंग से लगा है। ये हमारे ब्लाउज का लुक है। सीधा करके ब्लाउज हमने कंप्लीट हो चुका है ब्लाउज की फिटिंग। देखिए इसमें पता ही नहीं चल रहा है कि हमने साइड में चैन लगाया है, ऐसा लग रहा है दोनों साइड फिटिंग लगाई हुई है, सिलाई लगी है।